जय हिंद साथियों, आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है। साथियों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती की, सिपाही की भर्ती की, जिसमें छब्बीस हज़ार से ज़्यादा पद हैं। और इसमें आइए बात करते हैं आप लोगों के बड़ा सबसे बड़ा क्वेश्चन है, सर ये फॉर्म कब तक आएगा? आप लोग की जानकारी के लिए बता दें 2022 में बहुत सारी वैकेंसी हैं उत्तर प्रदेश से, क्योंकि 2000 जैसा कि आप लोगों को पता है 2022 में चुनाव है, मार्च में चुनाव है, सारी विज्ञप्ति यही जनवरी जनवरी में जारी हो जाएंगी। आइए इसकी बात कर लेते हैं, इसका फॉर्म कब तक भरा जाएगा और इसमें सबसे बड़ा मुद्दा क्या है जो ओवर एज हो गए हैं, क्योंकि दो हज़ार दो साल से कोई वैकेंसी आई नहीं उत्तर प्रदेश भर्ती पुलिस की। जो कैंडिडेट ओवर हो गए हैं, ओवर एज हो गए हैं, उनके बारे में बात करेंगे। और इसमें बात करेंगे सब्जेक्ट वाइज कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टोटल कितने नंबर बनते हैं और हाइट की एक तरफ से बात कर लेते हैं। पूरा आपके सारे डाउट एक वीडियो में दूर करने की कोशिश करेंगे। अगर कुछ रह गया तो कमेंट में आप लोग पूछ लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। साथियों, सबसे बड़ा क्वेश्चन आपका ये है कि फॉर्म कब तक भरा जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये 10 जनवरी तक फॉर्म आ जाएंगे, 10 जनवरी 2022 तक। और एज की बात कर लेते हैं, इसमें जनरल कैंडिडेट जो हैं उनकी एज जो है 18 से 23 साल है। लेकिन ट्विटर कैंपेनिंग वगैरह हुई थी अभी 11 तारीख को, हो सकता है कि इनको, जहाँ तक मेरे हिसाब से मानना है, इन जनरल कैंडिडेट को कम से कम 2 साल की इनको छूट मिलनी चाहिए, इनको 25 साल करना चाहिए। सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए, 2 साल की छूट मिलनी चाहिए। और आगे बात कर लेते हैं ओबीसी, एससी, एसटी को इनको 5 साल की छूट मिलती है, मतलब 18 से 28 साल, 5 साल की छूट के बाद। और ईडब्ल्यूएस के लिए अभी उम्र में छूट के कोई प्रावधान नहीं है, जैसे कुछ आएगा आपको तुरंत अपडेट किया जाएगा। अब साथियों बात कर लेते हैं फीमेल कैंडिडेट की एज के बारे में। जो महिला वर्ग से हैं, पिछली वैकेंसी में जो था दोनों इकतालीस हज़ार पाँच सौ और उनचास हज़ार भर्ती थी, दोनों में एक साल की छूट दी, मतलब कि होता नॉर्मल है 18 से 25 साल, लेकिन इनको एक साल की छूट दी गई थी, इसीलिए इनका छब-, 18 से 26 साल हो गया था। 26 साल तक फॉर्म भर सकती हैं। और योग, आइए योग्यता की बात कर लेते हैं। जो 12वीं पास आउट हैं, ज़्यादा योग्यता नहीं मानता क्योंकि सिपाही की भर्ती है, जो 12वीं पास आउट है वो इस भर्ती के लिए एलिजिबल है। आइए ऊंचाई की बात करें, मतलब हाइट कितनी होनी चाहिए। मेल कैंडिडेट की बात करेंगे, फिर फीमेल कैंडिडेट की बात करेंगे। मेल कैंडिडेट की जो है एक अड़सठ हाइट होनी चाहिए, एक अड़सठ सेंटीमीटर। और ये फीमेल कैंडिडेट की बात कर लेते हैं, एक बावन सेंटीमीटर।
एक बावन सेंटीमीटर इनकी हाइट होना चाहिए। और साथियों बात कर लेते हैं सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं इसके बारे में, सिलेबस सब्जेक्ट बारे में, जिसमें से हिंदी, हिंदी होता है, सामान्य हिंदी पूछा जाता है। उसके बाद मैथ्स होता है, फिर रीजनिंग, फिर जीएस। हिंदी के 38 क्वेश्चन बनते हैं, सैंतीस से अड़तीस। और उसके बाद मैथ्स के नाम तो है सैंतीस क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन मैथ्स के सैंतीस क्वेश्चन नहीं बनते। मैथ्स में जो है रीजनिंग घुसेड़ देता है, मतलब मैथ्स के जो क्वेश्चन होते हैं केवल उन्नीस क्वेश्चन होते हैं। और रीजनिंग क्वेश्चन जो है वो छप्पन क्वेश्चन होते हैं। जीएस के क्वेश्चन जो होते हैं सैंतीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस प्रकार से टोटल 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 300 नंबर का होता है, ये 300 नंबर का होता है। एक क्वेश्चन जो है दो नंबर का होता है। साथियों रीजनिंग की जहाँ तक बात है, रीजनिंग पूरी अपने आपके चैनल पे कवर करवा दी जाएगी रीजनिंग में। अगर आप लोग कहेंगे तो हिंदी और जीएस किसी टीचर को लगा देंगे पढ़ाने के लिए। और बात करते हैं कि सेफ कटाव क्या होने वाली है इसमें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पिछली बार जो गई थी सबका 105 110 पे हो गया था। इस बार भी जो कटाव जो है 225 प्लस जिसका नंबर रहेगा, 225 प्लस, इसको ध्यान रखिएगा, 225 प्लस जिसका नंबर रहेगा वो सेफ है। जनरल कैंडिडेट हो या ओबीसी हो, ये 225 प्लस रहेगा तो वो सेफ है, उसका कंफर्म हो जाएगा, सिविल पुलिस आराम से मिल जाएगा। और उसके बाद 225 प्लस मतलब 113 क्वेश्चन कम से कम आपके सही होने चाहिए, 112 से 13 क्वेश्चन आपके क्वेश्चन सही होने चाहिए। साथियों उम्मीद है आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर कुछ भी डाउट फिर भी बचता है तो कमेंट बॉक्स खाली है, जाइए कमेंट बॉक्स में पूछिए क्या पूछना है। उसके बाद अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लीजिए, अगर चैनल को पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर ही लेंगे अगर पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद।